हाय, मेरा नाम विपिन गोजे है। मैं the focal institute of photography का डायरेक्टर हूँ। जो सीरीज हमने स्टार्ट की है उसके दूसरे सेशन में आज हम SLR camera का sensor कैसे क्लीन करना चाहिए इसके बारे में बताएंगे। सबसे पहले आपको SLR camera का sensor क्लीन करना हो तो बैटरी जो इस्तेमाल कर रहे हैं camera में वो पूरी तरह से चार्ज होनी चाहिए। उसके अलावा भी आपको कुछ सामान की ज़रूरत पड़ सकती है, उनमें से एक ब्लोअर है और एक वाइट पेपर। sensor क्लीन करने के लिए सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि sensor पर डस्ट है कहाँ। उसके लिए आपको camera को AV mode पे कीजिए। अगर नाइकन camera यूज़ कर रहे हैं तो A mode होता है, क्योंकि AV mode पे आप अपर्चर मैक्सिमम रखकर आप फोटो ले रहे हैं। जैसे इस camera के ऊपर 29 अपर्चर मैक्सिमम है, तो आपको भी मैक्सिमम अपर्चर पर ही ये फोटो लेना है। जो भी शटर स्पीड आएगा उसकी चिंता ना करें। कोशिश कीजिए कि ISO भी 100 ही रखे और ले, क्योंकि हमें फोटोग्राफ शेक होने से फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम लेंस के ऊपर का डस्ट नहीं, ना ही पेपर के ऊपर का डस्ट, हम sensor के ऊपर का डस्ट देखना चाहते हैं। तो sensor के ऊपर का डस्ट आप मैक्सिमम अपर्चर और डीफोकस कर कर ही प्रॉपर दिख सकता है। जैसे अभी 100 ISO पे लगभग 1.5 सेकंड का एक्सपोजर आ रहा है, लेकिन camera शेक होने की चिंता ना करे, 1.5 सेकंड का एक्सपोजर भी आया तो कोई नहीं फर्क पड़ता है। फोटोग्राफ लेने के बाद में अगर आप डस्ट चेक करना चाहते हो तो camera के स्क्रीन पर इमेज को मैग्नीफाई करके देखिए। मैग्नीफाई करने से डस्ट आपको बिल्कुल साफ नजर आता है। अगर ये पता चल गया है कि camera के sensor पर डस्ट है तो आपको क्लीन करने के लिए इस ब्लोअर का इस्तेमाल करना है। सबसे पहले camera के sensor cleaning मोड पर जाकर मैन्युअली cleaning जो करने का सिस्टम होता है, क्लीन मैन्युअली ऐसा लिखा हुआ है, उसे सेलेक्ट कीजिए। जब आप ओके करते हो तो camera का मिरर, जो रिफ्लेक्स मिरर कहा जाता है, वो ऊपर चला जाता है और शटर भी ओपन हो जाता है और क्लियरली आपको sensor नजर आता है। जो sensor इसमें दिख रहा है इसी पर डस्ट है, लेकिन आपकी आंखों को बड़ी मुश्किल से दिखता है। जो भी आपको अंदाजा है sensor जहां पर भी डस्ट है, उसके अंदाजे से इस ब्लोअर से camera को उल्टा कर कर ब्लो कीजिए। कम से कम 20-25 बार ब्लो जरूर करना। इस ब्लोअर को ज्यादा अंदर ना डाले, वरना sensor के ऊपर अगर ब्लोअर लग जाता है तो sensor डैमेज हो जाता है। तो संभल कर जितना दूर से आप ब्लो कर सकते हो कीजिए, ज्यादा अंदर ना डाले। पूरी तरह से ब्लो होने के बाद camera को पूरी तरह से स्विच ऑफ कीजिए। जैसे ही camera स्विच ऑफ होता है, मिरर नीचे आ जाएगा, शटर भी बंद हो जाएगा और आपका sensor अभी क्लीन हो गया है या नहीं ये जानने के लिए आप 22 अपर्चर पर camera रखकर, मैनुअल फोकस पर रखकर दोबारा व्हाइट पेपर का फोटो खींचिए। जब आप फोटोग्राफ खींचते हो फिर से चेक कर लीजिए कि डस्ट जहां पर पहले नजर आई वहां पर दोबारा नजर आ रही है या नहीं। अगर डस्ट नजर नहीं आई तो समझ लेना कि आपका sensor क्लीन हो गया है। ये प्रोसेस आपको महीने में एक बार जरूरी है करना, क्योंकि अगर आप डस्ट रेगुलरली क्लीन नहीं करते हो तो डस्ट वहां sensor पे हमेशा के लिए चिपक के रह सकता है। अगर परमानेंट डस्ट हटाना हो तो आपको सर्विस सेंटर में ही देकर क्लीन करवाना बेटर होता है, लेकिन टेम्पररी ड्राई डस्ट होता है तो ब्लोअर से ज़रूर निकल जाता है। तो उम्मीद है ये आइडिया आपको काफ़ी काम में आएगा। दूसरे टिप के साथ दूसरे वीडियो के लिए फिर से मिलेंगे। Thank you.